नमस्ते दोस्तों, ओल्ड इस गोल्ड में मैं आपका खैर मकदम करता हूँ। और आज मैं आपको स्वास्थ्य संबंधी चर्चा के अंदर वीर्य शरीर के अंदर जो धातु है, उनमें मुख्य जो धातु है, वो वीर्य ही होता है। जिसका वीर्य गाढ़ा और मक्खन जैसा होता है, उसके चेहरे के ऊपर नूर बरसता है। उसका हर काम के अंदर का करने को मन करता है और वो पूरी तरह निरोग होता है। तो अपने वीर्य की, यानी कि भगवान ने, ईश्वर ने, परमात्मा ने जिस तरह हम पानी का संग्रह करते हैं, पीने के लिए तालाब खुदवाते हैं, कुआँ खुदवाते हैं, अथवा जो भी है नदी नाला बनवाते हैं, इसी तरह परमात्मा ने, ईश्वर ने वीर्य को गाढ़ा बनाए रखने के लिए कुछ यत्न बताए हैं। तो वीर्य गाढ़ा रहेगा तो छोटा मोटा कोई भी रोग आपके पास नहीं आएगा। अवस्था के हिसाब से तो सब कुछ होता है, उसको छोड़िए आप। तो मैं आज आपको घरेलू टिप्स दूँगा, एक ऐसा नुस्खा दूँगा मैं आपको, उसमें 20 कंटेंट्स हैं और मेरा चैलेंज है ये 20 के 20 कंटेंट्स आप बना लें और बिल्कुल सस्ता, इसमें न केसर है और न कस्तूरी है और न कोई स्वर्ण भस्म है, इनका काम नहीं। ये बिल्कुल घरेलू नुस्खा मैं आपको दूँगा। उससे पहले मैं आपको थोड़ी जानकारी दूँगा। देखिए, आप वीडियो को देखते रहेंगे तो लाभ में रहेंगे। सबसे पहले मैं ये जानकारी दूँगा कि वीर्य को गाढ़ा करने के लिए किन किन चीजों का उपयोग करना चाहिए। अरे जब बादल ही नहीं होंगे तो बारिश कहाँ से होगी? हाँ देखिए, वीर्य को गाढ़ा करने के अंदर मिश्री मिला हुआ दूध का अच्छा पार्ट है। गाय का ताजा निकला हुआ दूध भी वीर्य को गाढ़ा करता है। मक्खन और घी भी गाढ़ा करता है वीर्य को। चावल, दूध और खीर ये भी वीर्य को गाढ़ा करती है। उड़द की दाल भी वीर्य को गाढ़ा करती है। तुलसी का बीज और बादाम, हलवा और मीठा अनार ये भी वीर्य को गाढ़ा करती है। प्याज और प्याज का रस प्लस घी प्लस शहद ये भी वीर्य को गाढ़ा करते हैं। ताल मखाना वीर्य को गाढ़ा करता है। खजूर वीर्य को गाढ़ा करती है और बादाम ये भी वीर्य को गाढ़ा करती है। कुछ ये चीजें मैंने देखिए शॉर्ट के अंदर आपको समझाई है। इनका आप किसी न किसी रूप में एक आध चीज का सेवन करेंगे, वीर्य गाढ़ा होगा। इसके अलावा शहद शहद से लेने वाली क्या चीज़ें हैं जो वीर्य को गाढ़ा करती है, वो मैं आपको बताता हूँ। जो शहद से चाटनी है, शिलाजीत एक ग्राम ले सकते हैं, गिलोय सत्व तीन ग्राम ले सकते हैं, बंग भस्म स्वर्ण युक्त आधा ग्राम ले सकते हैं, और इसके बाद शुक्र वल्लभ रस एक गोली सुबह और एक गोली शाम को ले सकते हैं, कामोदीपक रस से एक गोली ले सकते हैं, और शतावरी का चूर्ण सिंगल एक चम्मच ले सकते हैं, और सुबह खाली पेट आंवले का एक चम्मच नाश्ते के बाद ले सकते हैं। खाली पेट आंवले का चूर्ण लें और नाश्ते के बाद शिलाजीत एक ग्राम दूध के साथ लें। ये कुछ इनमें महँगी चीजें हैं, ये जरूरी नहीं है कि आप लें, ये मैं आपको जानकारी दे रहा हूं कि पहले जो मैंने बताई वो साधारण चीजें थी, ये कुछ महंगी है, ये भी वीर्य को गाढ़ा बनाती है। अब मैं आपको एक मसाज का तेल, यानी कि आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको तीन चीज बताऊंगा। एक मैं बता चुका, दूसरा मैं आपको मसाज तेल अभी बताऊंगा, और तीसरा मैं आपको नुस्खा दूंगा। तो आप घर पे ये मसाज तेल बनाइए। देखिए, निर्गुंडी का तेल 10 ग्राम, अश्वगंधा का तेल 10 ग्राम, मालकांगनी का तेल 10 ग्राम, श्री गोपाल तेल 10 ग्राम, केसर 5 ग्राम, दालचीनी 5 ग्राम, जायफल 5 ग्राम। मैं एक बार और बोल देता हूं, निर्गुंडी तेल 10 ग्राम, अश्वगंधा तेल 10 ग्राम, मौल कोंगनी तेल 10 ग्राम, श्री गोपाल तेल 10 ग्राम, केसर 5 ग्राम, दालचीनी 5 ग्राम, जायफल 5 ग्राम, इन सबको मिला करके और आप <clears throat> खूब घुटाई करें <clears throat> तो ये शहद की तरह आपका मसाज का तेल, जैसे क्रीम होती है अथवा शहद होता है, इस तरह का ये बन जाएगा। और इसको आप एक कांच का जो जिसका मुंह चौड़ा हो, इस तरह की कोई शीशी जिसका मुंह चौड़ा हो, आपकी अंगुली जा सके, ये नहीं कि एक छोटी से उसमें करो, उसके अंदर आप बना के रखिए। ये आपका मसाज क्रीम अथवा मसाज तेल बिल्कुल कंप्लीट है। और इसकी मसाज करने का तरीका मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले आप नहाएं धोएं, वहां पे इस चीज को रख दो ऊपर कहीं, नहाने धोने के बाद अपने लिंग इंद्रिय को और शरीर का आप जाने, आपको काम जाने, अपने लिंग को, चमड़ी को आगे खींच करके टॉवल से अच्छी तरह साफ करें। फिर चमड़ी को नीचे लेके और टॉवल से साफ करें। मेरा मतलब है पानी बिल्कुल साफ हो जाना चाहिए, ऐसा भी नहीं कि आप कोई रगड़ खाएं, ऐसा भी नहीं करें। और साफ करने के बाद अपने लिंग की जो चमड़ी है, जो आपकी मुंडी अथवा शिश्न को ढके हुए रहती है, उसको आप आगे खींच लेवें एक हाथ से। जैसे ये पेनिस है तो इस तरह से आप आगे खींच लेवें और दूसरे हाथ से ये पेस्ट अथवा तेल इसकी यूं अंगुली डुबो के और आप यूं एक बार करेंगे और एक बार यूं करेंगे, यानी कि पहले आप ऊपर से नीचे जाएंगे, फिर नीचे से ऊपर आएंगे, इस तरह चारों ओर। अगर मुंडी के लग भी जाए तो कोई बात नहीं, वैसे उस पर लगाने की कोई जरूरत नहीं, अंडकोश पे लगाने की कोई जरूरत नहीं। ये पाँच से छह मिनट आप कर लें और टुवाल पहन के और अपने रूम में आकर के अपने कपड़े बदलें और जो आपको करना है वो करें। ये तेल का प्रयोग आप मसाज का इकतीस इकतालीस दिन करें और फिर मेरे को बताएं कि क्या आनंद आता है। तो ये हो गया दो दो जानकारियां मैंने दी। अब मैं आपको देखिए, सब कुछ होना चाहिए। खाना खाते हैं तो साथ के अंदर पानी भी चाहिए, नमक भी चाहिए, अथवा कोई ना कोई चीज चाहिए, छाछ भी चाहिए। तो दो चीजें आपको मैंने बताई। तीसरा मैं आपको नुस्खा दूंगा जो इस मसाज तेल के साथ में सुबह और शाम को खाने का है। और नुस्खा आप इकतालीस दिन, इक्यावन दिन, इकतीस दिन ये आप लेंगे और गाय के दूध से लेंगे। भैंस के दूध से वीर्य कभी गाढ़ा नहीं होता, ये मैं आपको चैलेंज देके कहता हूं। चाहे मुझसे कोई भी वैद्य शास्त्रार्थ कर सकता है। भैंस का दूध वीर्य को पतला करता है। भैंस का दूध उन लोगों के लिए बेहतर है जो मोटी अकल के होते हैं। कोई बुरा नहीं माने मेरी बात का, भैंस की अकल भी मोटी होती है। खैर, उनके लिए अच्छा है। भैंस के दूध का दही ताकतवर होता है, भैंस के दूध की छाछ बढ़िया होती है, लेकिन भैंस का दूध पचने के अंदर भारी होता है। जिसने गाय का दूध पिया, अगर वो भैंस का दूध पी ले तो उसको टॉयलेट जाना पड़ता है। और भैंस का दूध की जो तासीर है, हमें अपने वीर्य को गाढ़ा करने के लिए, उसको सेट करने के लिए जमाने की चीज चाहिए।
अब जमाने की जगह अगर भैंस का दूध पी लेंगे तो वो उसको उखाड़ेगी, इसलिए गाय का दूध पिए। अब बहुत से मेरे जो मित्र हैं वो कहेंगे हमें गाय का दूध उपलब्ध नहीं, तो मैं इसका बहुत सरल उपाय बताता हूं। ये एक चम्मच चूर्ण जो अभी मैं बताऊंगा आपको, आप शहद के अंदर मिला के चाट सकते हैं और गुनगुने पानी के साथ ले सकते हैं। गुनगुने पानी के अंदर गाय के दूध के बराबर ही गुण होते हैं, वो कभी आपको नुकसान नहीं पहुंचाएंगे और आपकी कई रोगों को ठीक कर देंगे, मोटापा आपको नहीं होने देंगे। हाँ, अब मैं आपका समय नहीं लूंगा, ये मैं दो बार कंटेंट्स बोलूंगा। इसको आप घर पे बनाइए, बड़े शौक से बनाइए, अपने हाथों से बनाइए। देखिए, अपने हाथ से चाय बनी हुई भी आदमी को अच्छी लगती है, चाहे वो कैसी भी हो, क्योंकि वो हमने बनाई है, यूं मान के चलिए। हाँ, देखिए, उड़द की दाल घी में भुनी हुई 20 ग्राम, <clears throat> उड़द की दाल घी में भुनी 20 ग्राम, तुलसी के बीज 15 ग्राम, ताल मखाना 20 ग्राम, गोखरू 20 ग्राम, बिदारा 20 ग्राम, सौंठ 10 ग्राम, सतावरी 20 ग्राम, मोचरस 15 ग्राम, सफेद मूसली 20 ग्राम, काली मूसली 20 ग्राम, अश्वगंधा 20 ग्राम, जायफल 15 ग्राम, दालचीनी 15 ग्राम, आंवला 30 ग्राम, मिश्री 100 ग्राम, मुलेठी 20 ग्राम, अकरकरा 10 ग्राम, गोरख मुंडी 20 ग्राम, छोटी पीपर 20 ग्राम और काली मिर्च 20 ग्राम। ये कुल मेरे ख्याल से 20 चीजें हुई। मैं एक बार और इसको रिपीट करता हूं। उड़द की दाल पाउडर बना लें या पहले उसको घी में भून लें थोड़ा सा और उसके बाद पाउडर बना लें, तो उसका जो दोष है वो खत्म हो जाता है। उड़द की दाल घी में भुनी हुई 20 ग्राम, तुलसी के बीज 15 ग्राम, ताल मखाना 20 ग्राम, गोखरू 20 ग्राम, बिदारा 20 ग्राम, सौंठ 10 ग्राम, सतावरी 20 ग्राम, मोचरस 15 ग्राम, सफेद मूसली 20 ग्राम, काली मूसली 20 ग्राम, अश्वगंधा 20 ग्राम, जायफल 15 ग्राम, दालचीनी 15 ग्राम, आंवला 30 ग्राम, मिश्री 100 ग्राम, मुलेठी 20 ग्राम, अकरकरा 10 ग्राम, गोरख मुंडी 20 ग्राम, पीपर छोटी 20 ग्राम, काली मिर्च 20 ग्राम। ये लगभग वजन होता है करीब साढ़े चार सौ या पाँच सौ ग्राम, आधा किलो। तो ये एक आदमी का डेढ़ महीने का खुराक बन जाता है अथवा सवा महीने की बन जाती है। देखो, इतना वजन तो बनेगा, ये खत्म हो जाए तो आप फिर बना सकते हैं। इन सबको कूट पीट करके पाउडर बना लेवें और पाउडर बनाने के बाद देखिए पाउडर मैदे जैसा नहीं बनेगा। अगर आपने मैदे जैसे बनाया तो गुण नहीं करेगा। गेहूँ के आटे जैसा भुरभुरा इस तरह का आप पाउडर बना करके और डिब्बे के अंदर रख दें। सुबह सुबह मालिक का नाम लेकर के नाश्ते के बाद करीब 10 ग्राम एक बड़ा जो चम्मच है, ये जो बड़ा चम्मच होता है, ये पूरा ऊपर तक जो आप लगाएँगे तो ये 10 ग्राम लगभग होता है। तो 8 ग्राम हो कोई बात नहीं 10 ग्राम हो तो भी कोई बात नहीं। ये मुँह में डालें, आप दूध में घोलें नहीं, मुँह में डालें और मिश्री मिला हुआ गाय का दूध, जिसको डायबिटीज़ है वो मिश्री ना मिलावें। हाँ, इस प्रयोग में जो मिश्री है वो डायबिटीज़ वाले को नुकसान नहीं करेगी, क्योंकि वो इतनी सी इतनी सी पेट में जाएगी। बाकी वो दूध में मिश्री डायबिटीज़ वाला ना मिलावें और बाकी सब दूध के अंदर मिश्री मिलावें। एक चम्मच मुँह में डाल के नाश्ते के बाद आप एक गिलास दूध टिका लें और अपने काम में मस्त हो जाएँ। और एक चम्मच रात को सोते वक्त दूध से अथवा गुनगुने पानी से आप ले लें। और मैं एक छोटी सी गुजारिश मैंने आज तक आपसे नहीं की, आज मैं करता हूं। जो ये बीस चीजों का नुस्खा कोई भी भाई, मेरा दोस्त, मेरे बेटे, मेरे पोते कोई भी अगर बनाए, जो मैंने तरीका बताया है, तो कम से कम 100 ग्राम अथवा 50 ग्राम मेरे को सिर्फ इसका टेस्ट देखना है, क्योंकि देखिए मुझे इतना समय नहीं है कि मैं कोई चीज को बनाऊं। तो अगर मेरे को सेंड करेंगे तो मुझे अति खुशी होगी, मैं उसको खा के भी देखूंगा और टेस्ट करके भी देखूंगा। और या फिर अगर इतना भी आप ना कर सकें तो कोई बात नहीं, आप खुद बता दी बता देंगे मेरे को मैसेज में या कमेंट्स में कि ये नुस्खा हमने बनाया है, ये कड़वा नहीं है, ये टेस्टी है, तो मुझे दिली खुशी होगी। तो दोस्तों, इस घरेलू नुस्खे को काम में लीजिए। इसके पहले जो दो तीन बातें मैंने बताई है वीर्य को, तो ये जो चीजें <clears throat> आज मैंने बताई है, ये वीर्य को मक्खन जैसा गाढ़ा करेगी। और मक्खन जैसा गाढ़ा होने के बाद कोई आपको शीघ्र पतन, पेशाब के आगे चाशनी सीख आना अथवा जल्दी डिस्चार्ज होना, ये कोई भी तरह की आपको समस्या नहीं होगी। तनाव आएगा। देखिए, आग अगर होगी तो घी पिघलेगा। मेरे से एक मेरे मित्र ने, दोस्त ने, बेटे ने सवाल किया कि मेरा पेनिस है जो कभी टाइट ही नहीं होता।
तो मैंने कहा, भाई, तुम दिन भर ही क्या उसको टाइट रखना चाहते हो? नहीं होगा। मैंने कहा, तुमको संभोग किए, कुछ स्त्री के पास गए, कुछ किया कि नहीं, कुछ नहीं किया। तो फिर मैंने कहा, फिर कैसे टाइट होगा? आग जलाओगे तो घी पिघलेगा। मेरा मतलब है कि पेनिस टाइट कब होता है, मैं आपको बताऊँ। एक तो ये मैंने आपको बता दिया, अब क्या क्लियर करूँ? इससे आदमी का सुंदर स्त्री से, सुंदर औरत से बात करने में भी ये लिंग टाइट होता है। सेक्स, आलिंगन वगैरह ये सब बातें करने से लिंग के अंदर हलचल होती है और दिमाग से कनेक्शन पहुँचता है और अंदर ही एहसास होता है कि अपना लिंग टाइट हो गया। एक तो लिंग इस तरह से टाइट होता है। दूसरा जो है वो लिंग जब सुबह तीन चार बजे अपनी पेशाब करने की हाजत हो और किसी कारण से नींद के अंदर अगर पेशाब नहीं कर पाए तो उस वक्त आपका हाथ लिंग के ऊपर चला जाएगा और आपको महसूस होगा कि मेरा लिंग टाइट है। और आप ये सोचेंगे कि इस वक्त टाइट होता है, दिन में क्यों नहीं होता? अब मैं जितनी अच्छी तरह से समझा दे आपको, उससे ज़्यादा मैं और नहीं समझा सकता। अठारह मिनट का वीडियो बन गया। आप चाहे सब्सक्राइब कम करें तो भी मुझे कोई चिंता नहीं, अधिक से अधिक करें तो भी मुझे कोई चिंता नहीं। मेरे पास जो जानकारी है वो मैं दूँगा। अगर दो ही आदमी मेरा वीडियो सुन के उनमें से एक ठीक हो गया तो मैं समझूँगा मेरी मेहनत सफल हो गई। तो दोस्तों, मेरे वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और ये घरेलू नुस्खा लीजिए और मसाज का क्रीम या तेल जो है वो मैंने आपको बता दिया और क्या क्या चीज़ें खाने से वीर्य मक्खन की तरह होती है वो मैंने बता दिया। थैंक्स.